नमस्का दोस्तों, दोस्तों आप सभी का हमारी यूटूब चैनलेड में स्वागत है दोस्तों डाग विभाग में निकली है सीधी भरती जी हां दोस्तों पॉस्ट ओफिस में पॉस्ट मेन और मेलगार के पदों के लिए वेकिंसी निकाली गई है जिसके लिए आप online आविदन कर सकते हैं नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और आविदन जो है शुरू हो चुके हैं दोस्तों यहाँ पर योग गता की बात करते हैं तो दस्वी और बारी पास केवल आपके पास में अगर दस्वी पास है या बारी पास है तो आप इस वेकेशन के लिए आविदन कर सकते हैं उमर सीमा की बात करते हैं तो 18-32 साल यहाँ पर उमर सीमा दी गई है सबी राज्यों के लिए भरती है वीडियो को लास तक देखे ताकि आपके जो भी सवाल और आवर से भरती को ले करके पर यह भरती है जिसमें टोटल वेकेंसी है 266 पर एस डिमीड की बात करते हैं तो जनल के टीगरी के लिए यहां पर 18-17 साल है SCST के लिए 18-32 है और OBC के लिए 18-30 साल है ठीक है कॉलिफिकेशन जैसा मैंने आपको शुरुआत में बताया दस्तुई और बारी पास के इंडियेट्स भरती के लिए आविदन कर सकते हैं और यहां पर application fees की बात करते हैं तो जनल और OBC के लिए 400 रुपए आविदन शुल्क है और महिलाओ के लिए और SCST और PH candidates के लिए कोई भी आविदन शुल्क नहीं है यह सभी candidates यहां पर free में आविदन कर सकते हैं ठीक है payment आपको e-payment के द्वरा ही करना होगा या फिर आप चलान के द्वरा आपका payment कर सकते हैं इंपोर्टन डेट्स की बात करते हैं तो last date है 24 नवंबर आविदन करने की इंपोर्टन लिंक में आपको notification apply online और official website तीनों का link आपको हमाई साइट पर मिल जाएगा और हमाई साइट का link आपको वीडियो के नीचे description मिल जाएगा जैसे हैं आप notification पर किलिक करते हैं आप सीधा official notification पर आजाएगे जो जनकरी हमने आपको दी होई पूरी जनकरी आपको इस notification में मिल जाएगी यहाँ पर आपको आविदन करने का process भी बता दिया जाएगा कि आपको step by step आविदन कैसे करना है और selection process के बारे में भी आपको इस notification के अंदर जानकरी मिल जाएगी और आपको payment कैसे करना है वो पूरा जो आपका process से वो सारा इसमें आपको notification में मिल जाएगा ठीक है चलिए मैं आपको बताता हूँ आविदन कैसे करना है आपको apply online के link पर जैसे आप click करेंगे आप सिधा online portal पर आ जाएगे जिस प्रकार आप IBPS बेंकों की भरतियों के लिए online आविदन करते हैं उसी प्रकार आपको यहाँ पर आविदन करना होगा और security code डाल करके आपको यहाँ पर login करके आपके form को complete भरके document अपलोड करके आपको यहाँ पर form को submit करना होगा और आपको जो application fees है वो आपको pay करना होगी इस परकार आप इस vacancy के लिए आविदन कर सकते हैं दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि latest government job की update आपको मिलती रहे तो subscribe कर करें हमारे यूट्यूब चलें को और गंटी का भी लागें दबाए प्लीज वीडियो को लाइक करें दोस्तों में शेयर करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक कि दन्यवाज जेहिंज जे भारत